नमस्कार दोस्तों, मैं Ramu Kumar Yadav education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं jivan kaushal का प्रैक्टिस सेट दूसरा लेकर आ गया हूं। अगर आप प्राइमरी super TET की तैयारी करते हैं तो इस video को जरूर देखें, क्योंकि jivan kaushal का जो पार्ट है वो दस नंबर का पार्ट है और वो प्राइमरी super TET में यहाँ से प्रश्न दस बनते हैं। तो उन प्रश्नों को ध्यान में रखते हुए मैं प्रैक्टिस प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ। तो अगर आप प्राइमरी super TET की तैयारी करते हैं तो इस video को जरूर देखें। video पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्त, हम चलते हैं अपने अगले प्रैक्टिस सेट टू पर और उनके प्रश्नों की बात करते हैं। प्रश्न पहला कह रहा है कि बालकों के सीखने में प्रेरणा किस रूप में उपयोगी है? तो बालकों को सीखने के रूप सीखने में प्रेरणा किस रूप से उपयोगी है? तो प्रशंसा एवं भर्त्सना, पुरस्कार एवं दंड, बालकों की व्यक्तिगतता का आदर। तो ये तीनों उनकी प्रेरणा की उपयोगी है, उनके प्रेरणा के लिए, सीखने की प्रेरणा के लिए। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसका। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि किस विद्वान ने उप, उपयोग अनुपयोग अनु सॉरी उपयोग अनुप्रयोग नियम के अंतर्गत दंड को परिभाषित किया और बताया कि बालक उस कार्य को नहीं करना चाहता जो उसके लिए कष्टकारी है। तो किस विद्वान ने यह बताया था? तो वो बताए थे थार्नडाइक ने। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। jivan kaushal निम्नलिखित में से कौन सी जीवन चुनौतियों का सामना करने में सहायता सहायक होती है? तो jivan kaushal निम्नलिखित जो ऑप्शन है उनमें से कौन सी चुनौतियों को सामना करने में सहायक होती है? तो jivan kaushal जो है मानव की स्थिति को ठीक कर रखना, ऊर्जावान रहना और रोगों से बचाने में सहायता करता है jivan kaushal. तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। इसको प्रश्न को पढ़ने के बाद सीधा ऑप्शन नंबर डी ही मिल रहा है। ठीक, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अंतरोध अथवा चालक अभिप्रेरणा है? तो कौन है अंतरोध जो है वो चालक है, अभिप्रेरणा का कार्य करता है, तो वो है भूख। सीधा ऑप्शन मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए। ठीक, भूख जब तक किसी व्यक्ति को या किसी व्यक्ति को आवश्यकता लगेगी ही नहीं, वह उसका चालक कार्य करेगा ही नहीं। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षण एवं भारत के संविधान का अभिभावन कौन है? तो जो मूल अधिकारों का संरक्षण कौन करता है? तो वह है सर्वोच्च न्यायालय। सबको पता है कि मूल अधिकारों का संरक्षण सर्वोच्च न्यायालय करता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि अभिक्षमता परीक्षणों की उनकी प्रकृति के आधार पर कितने प्रकार के परीक्षण बताए गए हैं? तो कितने प्रकार के परीक्षण बताए गए हैं? तो वो बताए गए हैं ऑप्शन नंबर बी, तीन प्रकार के।
अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि किस फ्रांसीसी शिक्षाविद ने कहा कि शिक्षा व्यक्तिगत अनुभवों पर आधारित होना चाहिए? तो किस शिक्षाविद ने कहा गया था, फ्रांसीसी शिक्षाविद ने कहा था, तो वो कहे थे मान मांटेस्क्यू। ठीक, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, मांटेस्क्यू ने कहा था। ठीक, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कह रहा है कि दंड का स्वरूप कैसा होता है? तो दंड का स्वरूप सबको पता है कि नकारात्मक होता है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुशासन का एक प्रकार है? तो कौन सा अनुशासन का एक प्रकार है? तो प्रभावात्मक, युग युक्तयात्मक, दम दमनात्मक। तो ये जो है अनुशासन के ये तीनों प्रकार के अंतर्गत आते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इसका। और अगला प्रश्न है और इस video का लास्ट प्रश्न है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से बालकों में कौन से गुण का विकास होता है? तो सृजनात्मकता का ऑप्शन नंबर ए है, संवेदनशीलता का ऑप्शन नंबर बी है और ऑप्शन नंबर सी मौलिकता का। इसका जो उत्तर होगा वो ये सभी होगा, इन सभी का विकास होता है। ठीक, तो ये हमारा jivan kaushal के ये इस पार्ट में जितने भी प्रश्न मैंने कवर करा दिया। अब इसके बाद अगला हम jivan kaushal के प्रैक्टिस सेट लेकर आएंगे। तो चलिए दोस्त, हम video को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.